दोस्तों आज के हमारे इस video का टॉपिक है cooler के अंदर करंट आने की अगर प्रॉब्लम आ रही है तो हमें क्या करना चाहिए। दोस्तों यह जो cooler में करंट आने की प्रॉब्लम होती है ये कई केसेस में काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होती है। तो आज के इस video के अंदर हम इसके पीछे का कारण और इसको कैसे सही करें उसी के ऊपर बात करेंगे। तो दोस्तों video को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों यह जो cooler के अंदर करंट आने की प्रॉब्लम होती है ये मुख्य दो तीन टाइप की ही अधिकतर आती है। जैसे ज़्यादातर ये आती है कि हमारा जो पानी होता है उस पानी के अंदर ही हमारा ओनली करंट आ रहा है। इसके अलावा कई बार ऐसा होता है कि हमारा जो पानी है उस पानी के साथ साथ हमारी जो पूरी बॉडी है cooler की, उस बॉडी के ऊपर भी करंट आ रहा है। इसके अलावा कई बार ऐसा होता है कि हम जब टेस्टर को लगाते हैं cooler के ऊपर तब तो वो टेस्टर ग्लो होता है, पर जैसे ही हम cooler की बॉडी को खुद अपने हाथों से टच कर लेते हैं तो वो जो टेस्टर ग्लो हो रहा है वो टेस्टर चलना बंद हो जाता है। तो आखिर में जो प्रॉब्लम आती है ये प्रॉब्लम हमारे तीन टाइप्स की आ जाती है, पर इन तीनों समस्या को सही करने का तरीका बिल्कुल एक जैसा ही है। तो अब हम कारण के साथ साथ इसको कैसे सही करें यह जान लेते हैं। तो दोस्तों हमारे जो cooler के अंदर करंट आने की समस्या है वो जरूरी नहीं कि cooler के अंदर से ही वो प्रॉब्लम हो, ये दो साइड से हो सकती है। नंबर वन हो सकती है cooler की प्रॉब्लम, मतलब cooler के अंदर जितनी भी चीज़, चाहे वो पंप हो या cooler का फैन हो, उससे हमारी समस्या हो सकती है। और दूसरी एक और हो सकती है, वो हो सकती है हमारे जो स्विच बोर्ड है जिससे हम cooler को सप्लाई दे रहे हैं उस स्विच बोर्ड के अंदर भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो अब अगर कभी हमारे इस तरीके की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले हमको यह फाइंड करना है कि जो प्रॉब्लम है ये प्रॉब्लम इन दोनों में से कौन सी है, हमारे cooler की प्रॉब्लम है या स्विच बोर्ड की प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम इसको चेक कर लेते हैं। तो दोस्तों इसको चेक करना तो काफ़ी आसान है। इसके लिए आपको क्या करना है, आपने जो cooler को सप्लाई दे रखी है, आपने क्या किया होगा, cooler के साथ में एक पिन होगी, उस पिन को हमारे सॉकेट के अंदर लगाया होगा। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले हमने जो पिन लगाई उस पिन को हटा देना है और हमको एक इस तरीके का टेस्टर ले लेना है। अब ये टेस्टर आप ले लेंगे, इसके बाद में इस टेस्टर को आपको इस सॉकेट के अंदर चेक करना है। सबसे पहले हमको फेस के अंदर चेक करना है तो हमारा टेस्टर ग्लो होना चाहिए। इसके बाद में हमको न्यूट्रल में चेक करना है, न्यूट्रल के अंदर हमारा टेस्टर ग्लो नहीं होना चाहिए। इसके अलावा हमको एक और चीज़, ये बहुत महत्वपूर्ण है, हमको अर्थिंग में भी चेक करना है, अर्थिंग में भी हमारा टेस्टर ग्लो नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों मतलब सिंपल सा सिर्फ यही है कि हमारा सिर्फ फेस के अंदर ही टेस्टर ग्लो होना चाहिए। अगर आपके न्यूट्रल या फिर अर्थिंग के अंदर थोड़ा सा भी टेस्टर ग्लो हो रहा है इस प्लग को निकालने के बाद, तो आपकी जो समस्या है वो समस्या cooler से नहीं है, वो समस्या है आपके स्विच बोर्ड के अंदर, मतलब आपके घर के अंदर और कहीं समस्या है। तो अगर आपके भी सेकंड वाली समस्या है, या तो आपके न्यूट्रल में फेस दिखा रहा है या फिर अगर आपके अर्थिंग में फेस दिखा रहा है, तो आखिर इसको कैसे सही करेंगे, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक डिटेल video बना रखा है, आप वो video देख लीजिएगा। मैं इस video के एंड स्क्रीन सेशन में डाल दूंगा कि आखिर अगर अर्थिंग में हमारा फेस आ रहा है तो उसको कैसे सही करेंगे और न्यूट्रल में फेस आ रहा है तो उसको कैसे सही करेंगे। लेकिन दोस्तों अब हम बात कर रहे हैं कि हमने स्विच बोर्ड को चेक कर लिया, स्विच बोर्ड के अंदर हमारी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ओनली फॉर फेस के अंदर ही हमारा टेस्टर ग्लो हो रहा है, न्यूट्रल और अर्थ के अंदर नहीं हो रहा है। तो अब हमारी जो प्रॉब्लम है वो प्रॉब्लम डायरेक्ट cooler के अंदर आ जाती है, मतलब कि हमारे cooler के अंदर ही सारी की सारी समस्या हो रही है। तो अब जो cooler के अंदर समस्या है इसके अंदर कुल चार से पांच कारण होते हैं। उन चार पांच कारणों को मैं आपको एक एक करके बता दूंगा और इसको कैसे करेंगे वो भी आपको साथ साथ पता चल जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहला आपको काम क्या करना है, आपको सबसे पहले आपके cooler की जो जाली है उस जाली को खोल लेना है। उसके बाद में आपको चेक करना है हमारे जो भी वायर है उस वायर के अंदर हमारे कई जगह जॉइंट हो रखा होता है। तो अब वो जॉइंट कभी कभी हम टेप के माध्यम से करते हैं, तो हमको ये चेक करना है वो जो जॉइंट के ऊपर जो इंसुलेशन लगा हुआ है, इंसुलेशन का मतलब जो भी टेप लगी हुई है, तो वो जो इंसुलेशन है वो इंसुलेशन बिल्कुल सही तरीके से है या नहीं, क्योंकि वो अगर हट जाता है और उसके बाद में वो अगर हमारी बॉडी से टच हो जाता है तो हमारी पूरी बॉडी के अंदर करंट आने लग जाता है। तो आपका सबसे पहला काम यही रहेगा, हमारे cooler के अंदर जितने भी कनेक्शन हो रहे हैं उन सभी cooler के कनेक्शन के अंदर आपको चेक करना है कहीं पे कोई जॉइंट तो नहीं है, और जॉइंट है तो आपको चेक करना है वहाँ पे जो इंसुलेशन लगा हुआ है वो इंसुलेशन प्रॉपर लगा हुआ है नहीं लगा हुआ।
और अगर आपको इंसुलेशन के अंदर प्रॉब्लम लग रही है तो आप उसको अच्छे से कनेक्ट करके उस पर टेप लगा देंगे तो आपकी सारी प्रॉब्लम सही हो जाएगी। अब दोस्तों आपने आपके कूलर के अंदर पहली प्रॉब्लम को चेक कर लिया, आपके कोई भी जॉइंट नहीं लग रहा और जॉइंट लग भी रहा है तो उसका इंसुलेशन सही है, फिर भी हमारे कूलर के अंदर करंट आ रहा है। तो अब आपको क्या करना है, अब आपको सेकंड स्टेप पे जाना है। सेकंड स्टेप के अंदर आपको क्या करना है, आपको चेक करना है हमारे वायर के अंदर कहीं पे कट तो नहीं लग रहा। ये कट ज़्यादातर कहाँ लगता है ये भी इसकी फिक्स जगह है, मैं अभी आपको बताता हूँ। इसके अलावा दूसरी चीज़ आपको साथ साथ चेक करना है कि कहीं पर भी हमारा लूज कनेक्शन तो नहीं हो रहा। लूज कनेक्शन का मतलब सिंपल सा है, हम क्या करते हैं, हमारा जो कूलर होता है उस कूलर के अंदर कई सारे बटन होते हैं, एक पंप का बटन होता है, एक फैन का बटन होता है, फैन का रेगुलेटर होता है। तो वहाँ पे कहीं पे हमारा लूज कनेक्शन तो नहीं हो रहा। तो अगर वहाँ पे हल्का सा लूज कनेक्शन हो गया, अगर वो फेस हमारे बॉडी पे टच हो जाएगा तो हमारे बॉडी के अंदर करंट आएगा। तो सबसे पहले आपको कनेक्शन वाली जगह पे देखना है कहीं पे लूज कनेक्शन तो नहीं है। इसके बाद में अगर आपने लूज कनेक्शन को चेक कर लिया, फिर आपको आ जाना है आपके वायर कट की प्रॉब्लम पे कि हमारा लूज कनेक्शन तो नहीं है फिर भी हमारी प्रॉब्लम आ रही है। तो अब हम वायर कट को चेक करेंगे। वायर कट के अंदर आपको क्या चेक करना है, वायर कट के अंदर आपको ज़्यादातर सबसे मेन तो आपको चेक करना है हमारा जो पंप होता है, वाटर पंप को चलाने के लिए हम जो केबल से सप्लाई देते हैं उस केबल को आपको सबसे अच्छी तरीके से चेक कर लेना है, क्योंकि अधिकतर हमारे उसके अंदर कट की प्रॉब्लम होती है, क्योंकि हमारी जो केबल होती है वो केबल पानी के अंदर डूबी होती है, तो इस वजह से हमारी वो केबल धीरे धीरे वीक होती है, कभी हमें प्रॉब्लम भी दे देती है। तो अब अगर वाटर पंप के वहाँ पे आपको कोई भी वायर कट नहीं दिखता है तो आपको इसी तरीके से हमारी जो भी केबल है उन केबल को चेक कर लेना है, कहीं दूसरी जगह तो केबल में कट नहीं लग रहा। तो इस तरीके से अब आप दूसरी स्टेप को चेक कर लेंगे। अगर दूसरी स्टेप को करने के बाद में आपको कोई भी समस्या नहीं मिलती, फिर भी अगर आपके कूलर में करंट आ रहा है तो अब आपको आना है तीसरी स्टेप पे। इस तीसरी स्टेप के अंदर आपको क्या करना है, अब दोस्तों तीसरी स्टेप के अंदर आपको मोटर की बॉडी को चेक करना है। जो हमारे फैन के लिए मोटर लगी होती है, हमारे अधिकतर जो कारण होते हैं वो कारण यही होता है हमारे करंट आने का। वैसे अगर कभी भी प्रॉब्लम आती है तो आपको स्टेप बाय स्टेप चलना है, हमारी ये प्रॉब्लम भी कहीं ज़्यादा आती है। फिर अगर आपको इनमें कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिलता है तो आपको तीसरी स्टेप पे आना है। यह है कि हमारी जो मोटर की बॉडी है उस मोटर की बॉडी को चेक करना है। इस मोटर की बॉडी में आप क्या चेक करेंगे तो इसमें यह समस्या आ जाती है कि हमारी जो मोटर की बॉडी है उस बॉडी के अंदर कहीं पर गैप तो नहीं है। मैं जो यहाँ पे गैप बोल रहा हूँ इस गैप का मतलब सिंपल सा यह है कि हमको देखना है कि हमारी जो मोटर है उस मोटर के अंदर कोई ऐसी जगह तो नहीं है जिसके अंदर से हमारा पानी जा सकता है। तो सबसे पहले हमको वह चेक करना है, क्योंकि जब हमारा कूलर चलता है, हमारी मोटर चलती है तो वो वाइब्रेशन होती है। इसके साथ में हमारे जो कूलर की जो मोटर होती है वो पूरी मोटर हमारे मॉइस्चर के अंदर काफ़ी ज़्यादा होती है, तो हमारे वहाँ पे मोटर की जो बॉडी होती है वो बॉडी खराब होने की काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं। तो वो चीज़ हमको चेक करनी है कि कहीं पर भी हमारे मोटर के अंदर गैप तो नहीं दिख रहा। अब दोस्तों जो चौथी स्टेप है, ये चौथी स्टेप हमारी तीसरी स्टेप से ही जुड़ी हुई है। इसके अंदर आपको क्या करना है, जैसे आपने मोटर के अंदर गैप को चेक कर लिया और आपको पता चलिए कि यहाँ पे हमारा गैप है, इस गैप के कारण ही हमारे मोटर के अंदर पानी चले गया और मोटर के अंदर पानी जाने के कारण ही हमारे पूरे कूलर के अंदर करंट आ रहा था। तो तीसरी स्टेप के अंदर तो आप सिंपल सा यही करेंगे कि मोटर को खोल के आप अच्छे से सुखा देंगे, फिर हमारे जो भी गैप है उस गैप को अच्छे से एमसील से टाइट कर देंगे ताकि हमारे वापस से पानी नहीं जाए। पर दोस्तों चौथी स्टेप के अंदर आपको क्या करना है, चौथी स्टेप काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। दूसरी जो चौथी स्टेप है ये आपकी कूलर की सेफ्टी के लिए बोल सकते हैं कि हमारी जो प्रॉब्लम है प्रॉब्लम वापस से क्रिएट ना हो जाए। कूलर की जो हमारी जो फैन की मोटर है इसके अंदर प्रॉब्लम क्यों आती है, तो दोस्तों इसकी प्रॉब्लम जो होती है वो मुख्य कारण से या तो हमारे जो पाइप होते हैं जिसके माध्यम से हम जो कूलर की घास के अंदर जो पानी डालते हैं वो जो पाइप है वो पाइप कहीं ऊपर से ब्रेक तो नहीं हो गए। सबसे पहले हमको यह चेक कर लेना है। अगर ये सही है, इसके बाद में दूसरी चीज़ हमको घास भी चेक करनी है। तो दोस्तों अगर हमारे कूलर की घास भी कहीं से खत्म हो जाती है तो भी हमारे प्रॉब्लम आ जाएगी। कैसे आ जाएगी, क्योंकि दोस्तों हमारा कूलर का काम क्या होता है, वो कूलर हमारे पीछे से गर्म हवा को खींचता है और गर्म हवा को खींचने के बाद में वो आगे ठंडी हवा देता है। तो हमारी जो घास होती है, अगर वो घास वहाँ पे खत्म हो गई तो हमारा जो पानी होगा पानी डायरेक्ट नीचे नीचे गिरेगा और हमारे जो कूलर के अंदर पंखा लग रहा है वो पंखा हवा के साथ में इस पानी को भी खींच लेगा और जब ये पानी को खींचेगा तो सारा का सारा पानी हमारी मोटर की बॉडी पे आके लग जाएगा, जिसके कारण हमारे जो पंखे की मोटर है वो मोटर खराब हो जाएगी। तो इन दो चीज़ों का आपको ध्यान रखना है कि कहीं पे हमारा पाइप तो डैमेज नहीं है। इसके अलावा हमको घास को भी चेक करना है कि किसी भी कारणवश हमारे मोटर के ऊपर पानी ना आए। तो दोस्तों अगर आप इसी तरीके से सारी स्टेप को करोगे तो 99% है कि आपके कूलर के अंदर करंट आना खत्म हो जाएगा। पर दोस्तों अगर फिर भी आपके 1% चांस अगर कूलर के अंदर थोड़ा बहुत लीकेज करंट आ रहा है, लीकेज करंट का मतलब वह करंट जो मैंने आपको स्टार्टिंग बताया था कि जैसे ही हम कूलर की बॉडी पे हाथ लगाते हैं और हमारा जो टेस्टर ग्लो हो रहा है वो टेस्टर बंद हो जाता है ग्लो होना। तो अगर ऐसी समस्या फिर भी आपके हो रही है तो आप क्या कीजिएगा, कूलर को एक सिंपल सी कहीं से अर्थिंग दे दीजिएगा और आपकी सारी प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों इस video खत्म करने से पहले आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण सूचना है कि हमने एक वेबसाइट स्टार्ट करी है जिसका नाम है W W W dot engineering Dost dot com. दोस्तों इस वेबसाइट पर आपको काफ़ी अच्छे hindi में इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल से जुड़े आर्टिकल मिलेंगे और आपको यहाँ पे जो भी आर्टिकल मिलेंगे वो इतना आसान शब्दों में होंगे कि यहाँ पे कोई आठवीं या दसवीं क्लास के लड़के भी जाके इनको पढ़ते हैं वो भी अच्छे से इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल को समझ जाएंगे। तो दोस्तों एक बार हमारी वेबसाइट से जरूर जुड़िए, इसके लिए आप गूगल पर जाकर सर्च मार सकते हो इंजीनियरिंग दोस्त, और आपको वेबसाइट कैसी लगी प्लीज हमें वहाँ पे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपको कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियो अगर आप hindi में देखना पसंद करते हैं आज हमारे चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।